जय श्री राम। आज हम बात करेंगे मंगल ग्रह के राशि परिवर्तन के बारे में कि 5 दिसंबर 2021 को मंगल देव अपनी स्वराशि में विचरण करेंगे। वृश्चिक राशि के अंदर मंगल का गोचर सभी 12 राशियों को कैसे प्रभावित करेगा उसके बारे में भी हम विशेष रूप से यहाँ बात करने वाले हैं। इस महीने बनेगा चतुर्ग्रही योग। सूर्य, मंगल, बुध और केतु वृश्चिक राशि के अंदर ही भ्रमण करेंगे। यानी एक तो राशि के मालिक मंगल अपनी राशि के अंदर होंगे, तो वहीं बाकी अन्य तीन ग्रह भी मंगल को प्रभावित करेंगे। मंगल ग्रह जो कि ऊर्जा के संचालक हैं, एनर्जी देने वाले ग्रह माने जाते हैं। शास्त्रों में तो इसको सेनापति कहा गया है, यानी एक ऐसा प्लेनेट जो पूरे जोश होश के लगता है। मंगल की दो राशियां हैं, मेष राशि और वृश्चिक राशि, यानी उनके लिए यह गोचर अन्य राशियों के मुकाबले खास हो जाता है क्योंकि मंगल इनके ही राशि के मालिक हैं। मंगल यहाँ वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे, जहाँ पे क्रमशः विशाखा, अनुराधा और ज्येष्ठा नक्षत्र के अंदर मंगल का विचरण होगा। विशाखा नक्षत्र जो कि बृहस्पति का नक्षत्र है और बृहस्पति वर्तमान में मंगल के धनिष्ठा नक्षत्र में गोचर कर रहे होंगे, यानी मंगल और बृहस्पति का एक समय पर राशि परिवर्तन नहीं बल्कि नक्षत्र परिवर्तन योग चल रहा होगा। आपने राशि परिवर्तन योग सुना होगा अभी तक, लेकिन नक्षत्र परिवर्तन भी अपने आप में कुछ ना कुछ फायदा ही देता है। इसको राशि परिवर्तन की तुलना में देखा जाए तो ये कुछ कम फायदा देता है, लेकिन यह एक अच्छा योग है और इस योग से फायदा भी मिलता है। यानी आपका जन्म यदि विशाखा, अनुराधा, ज्येष्ठा नक्षत्र में हुआ है तो यह नक्षत्र का गोचर यानी मंगल का गोचर आपके लिए अधिक प्रभावशाली होने वाला है। कहते हैं कुजवत केतु, शनिवत राहु, कुजवत केतु को मंगल और केतु का स्वभाव सेम हो जाता है। केतु भी मंगल की तरह स्वभाव करते हैं और मंगल के साथ केतु स्वराशि के अंदर होके चल रहे हैं, यानी यहाँ मंगल केतु का योग इस योग को बढ़ाने वाला है। बहुत से शास्त्रों में लिखा गया है केतु यदि स्वराशि के ग्रह के साथ बैठे या उच्च के ग्रह के साथ बैठे तो उसके अंदर विजय पताका लहराता है, क्योंकि केतु को ध्वज यानी झंडे का प्रतीक भी कहा जाता है। तो मंगल केतु का यह योग आपके लिए और अधिक प्रबल हो जाता है। तो एक तरफ गुरु और मंगल का नक्षत्र परिवर्तन, दूसरी तरफ मंगल केतु का स्वराशि में योग, तो कैसा रहेगा सभी बारह राशियों के लिए, उसमें सबसे पहले हम बात करेंगे मेष राशि के बारे में। मेष राशि आपकी राशि के मालिक ही मंगल देव हैं और वह राशि से अष्टम यानी आपकी दूसरी राशि वृश्चिक के अंदर ट्रांजिट करेंगे। पाँच दिसंबर से लगभग 45 से 50 दिन मंगल का गोचर एक राशि में रहता है। सबसे पहली बात, राशि का मालिक स्वराशि के अंदर है, केतु के साथ है, यानी मजबूत है। प्लेनेट की पोजीशन भले ही किसी भी हाउस में हो, लेकिन मजबूती होती है क्योंकि ग्रह यहाँ स्वराशि में बैठा है। जब कोई ग्रह राशि से अष्टम में मंगल जैसा ग्रह वृश्चिक राशि में केतु के साथ हो तो ये समय कार्य व्यवसाय के दृष्टिकोण से तो अच्छा है, मान सम्मान के हिसाब से अच्छा है, क्योंकि मंगल यहाँ आपकी राशि से ग्यारहवें और राशि से दूसरे घर को लगातार दृष्टि देंगे। इसका मतलब है धन के आगमन तो बनाए रखेंगे मंगल। साथ में सूर्य होंगे जो कि पंचमेश हैं, लेकिन बुध भी इसके साथ होंगे और वृश्चिक राशि को काल पुरुष का आठवां घर कहा जाता है। इसलिए आपको गुल्म पीड़ा, पाइल्स से रिलेटेड प्रॉब्लम्स, फिशर, बवासीर, भगंदर जैसी बीमारियाँ इसी राशि से मिलती हैं। पिछले समय में यदि आपके जीवन में इस प्रकार की कोई भी बीमारी आई हो तो आपको फिर से सावधान हो जाना है, क्योंकि आपकी दिनचर्या बिगड़ने वाली है। आपका फिर से कोई गलत खान-पान की वजह से आपको ये बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। मंगल, केतु या बुध से संबंधित दशा अंतर्दशा भी यदि आपको है तो आपको और ज़्यादा सक्रिय हो जाना चाहिए, क्योंकि ये ग्रह स्वराशि के होने के कारण लाभ के अवसर तो लगातार देगा, धन आगमन तो लगातार देगा, लेकिन स्वास्थ्य के प्रति चिंता भी दर्शा रहा है। तो आपको इसके लिए विशेष रूप से ध्यान यहाँ रखना होगा, नहीं तो एक तरफ पैसा कमाएंगे, दूसरी तरफ स्वास्थ्य में पैसा लगाकर उसको गवा भी देंगे, या स्वास्थ्य के कारण, खराब स्वास्थ्य के कारण आप पूरे अपने काम में पूरा समय नहीं दे पाएंगे। आइए बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए ये कॉम्बिनेशन यहाँ कैसा रहने वाला है। वृषभ राशि शुक्र प्रधान राशि है, स्थिर राशि है, वृषभ यानी बैल। वृषभ राशि से आठ छठ सातवें घर के अंदर मंगल का योग बनेगा केतु के साथ। अब यहाँ सप्तमे सप्तम में है तो एक इंडिकेशन देते हैं कि सातवां घर मजबूत हो रहा है। वो सातवां घर केतु उसके साथ है तो उस, उसकी मजबूती में और चार चांद लगा रहा है। सप्तमे सप्तम में हो तो पद प्राप्ति के लिए अच्छा है, नौकरी के लिए अच्छा है, व्यापार के लिए अच्छा है, काम धंधा बढ़ना चाहिए, क्योंकि मंगल की चौथी दृष्टि जा रही है दशम भाव पे और मंगल की आठवीं दृष्टि धन भाव के ऊपर जा रही है। यानी इस दौरान सोर्स ऑफ इनकम बढ़ेंगे, कार्य क्षेत्र के हिसाब से स्थिति ठीक रहेगी। सूर्य भी इसके साथ है तो किसी प्रकार का भूमि, जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी से संबंधित कार्य भी इस दौरान देता होता दिखाई दे रहा है। बुध भी उसके साथ रहेंगे तो आप इसको समझिएगा कि मंगल, बुध और सूर्य की युति, बुध तो आपके लिए धनदायक हैं, बुध आपके लिए एक मित्र ग्रह हैं, तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन अच्छा हुआ क्योंकि सूर्य और बुध का संयोग आपको यहाँ मिल रहा है। अब मंगल की जब आठवीं दृष्टि दूसरे घर पर जाती है तो ये, ये दृष्टि आठवीं दृष्टि है और अष्टम दृष्टि यानी आठवां भाव, इसका मतलब कोई ना कोई अड़चन परेशानी। अब वो अड़चन परेशानी कहाँ से निकल कर आएगी? आपकी स्पीच से, आपकी वे ऑफ टॉकिंग से निकल के आएगी। आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा कि उस दौरान आप अपनी भाषा शैली को ख़राब ना करें। एनर्जी के लेवल के लिए ये स्थिति बहुत अच्छी है क्योंकि मंगल वापस डायरेक्ट आपकी राशि को दृष्टि दे रहा है। आपकी राशि में उच्च के राहु चल रहे हैं और मंगल उसके ऊपर दृष्टि दे रहे हैं, यानी जोश साहस में तो कमी नहीं रहेगी, लेकिन आपको अपने व्यवहार को सुधार कर चलना है, गंदी भाषा का प्रयोग नहीं करना है, ऐसी भाषा का प्रयोग नहीं करना जिससे दूसरों का मन दुखे। तो कुल मिला के मंगल का ट्रांजिट आपके लिए बेहतर है। बात करते हैं मिथुन राशि के लिए। बुध प्रधान राशि और मंगल उसके शत्रु हैं, लेकिन जब ग्रह अपनी ही राशि के अंदर चल रहा हो तो वह उस भाव से संबंधित प्लस यानी पॉजिटिव रिजल्ट देता है। षष्ठेश का छठे घर में केतु के साथ होना रोगों पर विजय प्राप्त करने के लिए जाना जाता है, प्रतियोगिताओं पर विजय प्राप्त करने के लिए जाना जाता है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स दे रहे हैं उसमें सफलता मिल जाएगी। शत्रु पक्ष आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, शत्रुओं को आप हरा लेंगे। षष्ठेश छठे घर में चल रहा है और केतु के साथ चल रहा है, इसका मतलब है कुजवत केतु, मंगल और केतु का योग आपको एक लाभ देने के लिए ही तैयार है, क्योंकि मंगल राशि से छठे घर में अपने ही घर में है, वह मंगल एकादशेश भी हैं। अब एकादशेश होने के नाते लाभ प्राप्ति में थोड़ी सी देरी हो सकती है, क्योंकि लाभेश अपने से अष्टम में बैठा हुआ है। जहां एक तरफ राशि से छठे घर में मंगल केतु का योग है, तो वहीं एकादश भाव जहां मंगल की दूसरी राशि पड़ती है वहां से यह योग अष्टम में बन रहा है, इसलिए लाभ मिलेगा, थोड़ा देरी के साथ मिलेगा। ऐसे में अगर मंगल केतु से संबंधित या राहु से संबंधित दशा अंतर है तो आपको अपने स्वास्थ्य का भी विशेष ध्यान रखना होगा, नहीं तो आपको किसी बीमारी के कारण डॉक्टरी देखरेख में आना पड़ सकता है। इसके साथ में सूर्य और बुध का संयोग भी बनेगा। वो बुध चतुर्थेश भी हैं और बुध राशि के मालिक। अब राशि का मालिक जब षष्ठेश के साथ हो, अब यहाँ बुध मंगल के शत्रु हैं, लेकिन जब वो शत्रु की राशि में ही चल रहे हों तो हेल्थ का ध्यान रखें। अपने शत्रुओं को किसी प्रकार का ऐसा मौका ना दें जो आपकी लाइफ में इंटरफेयर करे और आपको नुकसान पहुंचाने का प्रयास करे, क्योंकि ये योग इसी प्रकार की चिंताओं को लेकर माना जाता है कि अंदरूनी रूप से शत्रु पक्ष आपकी कमजोरी का इंतजार कर रहे हैं और आपको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन ठीक यहाँ दिखाई दे रहा है। सूर्य का भी संबंध होता है तो ये कॉम्बिनेशंस टूर ट्रैवलिंग से, यात्राओं से फ़ायदा दिलाता है। कर्क राशि के लिए यह स्थिति कैसी रहने वाली है? कर्क राशि के मालिक चंद्रमा और मंगल आपके लिए परम मित्र ग्रह है। मंगल आपके लिए योग कारक हैं, पंचम और दशम दोनों के मालिक हैं। पंचमेश पंचम में बुद्धि, ज्ञान, शिक्षा के बल पर जीवन में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। सोर्स ऑफ इनकम बढ़ेगा आपके कार्य क्षेत्र के लिए। यह कॉम्बिनेशन बहुत बेहतर है। अब पंचमेश का पंचम भाव में चलना शिक्षा, विद्या, बुद्धि, संतान सभी के लिए अच्छा है। जब यह केतु के साथ हो तो कभी-कभी अचानक से धन के अच्छे योग भी मिल जाते हैं। अगर मंगल से संबंधित दशा अंतर्दशा है तो यह आपके लिए और सोने पे सुहागा है, क्योंकि साथ में इसके सूर्य भी होंगे। सूर्य राशि से द्वितीयेश हैं, यानी मंगल सूर्य धन योग बना रहे हैं। कहाँ बन रहा है धन योग? पंचम भाव में, यानी जो भी धन आएगा वो पैसे से, दिमाग से आएगा, बुद्धि से आएगा।
ऐसे में आपको शॉर्टकट्स का सहारा नहीं लेना है, किसी भी प्रकार की जल्दबाजी नहीं करनी है जिससे आप बहुत जल्दी से धन कमाने लालच के चक्कर में अपने पैसे को फंसा लें, क्योंकि बुध द्वादशेश होकर भी वहाँ बैठा है। कभी-कभी लोग बाग आजकल शेयर मार्केट, क्रिप्टो करेंसी ये सब भी चल रहे हैं, तो ऐसे लोग इस तरफ भी प्रयास करते हैं, लेकिन मैं कहूँगा थोड़ा-थोड़ा करके प्रयास करेंगे तो ज़्यादा रहेगा, बड़ा लोभ लालच आपको नुकसान दे सकता है। वैसे मंगल की स्थिति यहाँ धनदायक है, किसी भी प्रकार से आपको नुकसान पहुँचाने वाली नहीं है। सिंह राशि मालिक सूर्य और सूर्य देव के भी परम मित्र हैं मंगल, यानी मंगल आपकी राशि से चौथे घर भूमि जमीन जायदाद एवं आपके भाग्य की जिम्मेदारी संभाले हुए हैं। चतुर्थेश का चौथे घर में आना अवश्य ही घर के अंदर कोई ना कोई मंगल कार्य हो सकता है। घर के अंदर कोई भूमि जमीन जायदाद प्लॉट से संबंधित कार्य हो सकता है, कोई रिनोवेशन कर सकते हैं, कोई वाहन खरीद सकते हैं, मकान के अंदर काम करा सकते हैं, कोई प्रॉपर्टी परचेस करने का मूड बन रहा हो बहुत समय से, तो वो कॉम्बिनेशन भी इसी कारण संभव दिखता है, क्योंकि मंगल भाग्येश भी हैं। भाग्य स्थान का मालिक केंद्र में राशि से चौथे घर में स्वग्रही चलता है, तो आपका भाग्य भी आपका साथ दे रहा है। मंगल की सप्तम दृष्टि जब दशम भाव के ऊपर आ रही होती है तो यह एक बहुत अच्छा संयोग बनता है। साथ ही साथ मंगल की एकादश भाव पर भी दृष्टि है और सबसे विशेष बात यह है कि बृहस्पति आपके लिए भी परम मित्र ग्रह हैं। बृहस्पति उस दौरान मंगल के नक्षत्र में होंगे, तो मंगल उस दौरान शुरुआती तौर पे, यानी शुरुआती के लगभग 15-16 दिन, 5 दिसंबर से लेकर 20 दिसंबर तक मंगल बृहस्पति के विशाखा नक्षत्र में ही ट्रांजिट कर रहे होंगे। इसका मतलब मंगल और बृहस्पति यहाँ नक्षत्र परिवर्तन के साथ चलेंगे, राशि से केंद्र में चलेंगे, मंगल यहाँ बृहस्पति को दृष्टि भी देंगे। इसका मतलब है यह संयोग आपके लिए बहुत अच्छा है। उस दौरान कुछ बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके सामने आ सकती है और आप उससे लाभ प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि सूर्य आपकी राशि के मालिक हैं, बुध आपके लिए धनदायक हैं और मंगल, सूर्य, बुध, केतु सब चौथे घर में बैठ के एक अच्छे धन योग का निर्माण भी कर रहे हैं। कन्या राशि से तीसरे घर में मंगल होंगे। तृतीयेश का तीसरे घर में जाना साहस में वृद्धि करता है। तृतीयेश का तीसरे घर में जाना आपके द्वारा बनाई गई योजना में आपको हेल्प करता है। व्यक्ति इस दौरान अपनी पूर्ण मेहनत से अपने कार्य क्षेत्र में लगा रहता है। जब मंगल तीसरे घर में हो तो इस दौरान किसी प्रकार की जर्नीज भी दिखाई देती हैं, यानी छोटी बड़ी छोटी यात्रा करके भी आप अपने जीवन में कुछ नया ला सकते हैं। कभी-कभी कहते हैं कि व्यक्ति को कुछ घूमने का मन किया, उसने जाके चला गया, क्योंकि थर्ड हाउस आपका एक्टिवेट हो गया। तीसरे घर में भी चार चार ग्रह, सूर्य भी जो कि द्वादशेश हैं, यात्राओं के लिए जाना जाता है, मंगल भी, बुध आपके स्वयं राशि के मालिक और कर्म के भी मालिक, यानी ये जर्नी कार्य क्षेत्र को लेके भी हो सकती है। ये जर्नी विदेश यात्रा, हवाई यात्रा भी हो सकती है, घूमने पर्पज से भी हो सकती है, क्योंकि राशि से तीसरे घर में जब चार चार प्लेनेट एक्टिवेट हो रहे हैं तो अवश्य ही तीसरा घर बली है। और तीसरे घर के जस्ट सामने जो घर होता है वह होता है भाग्य स्थान। व्यक्ति अपनी पूर्ण मेहनत से अपने कार्य क्षेत्र में लगा हुआ है और अपने भाग्य को चमकाने का पूर्ण प्रयास कर रहा है, तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा हुआ। मंगल यहाँ बहुत हद तक आपको सेव करने का ही प्रयास कर रहे हैं, आपको जीवन में बढ़ावा दे रहे हैं। मंगल की चौथी दृष्टि जब छठे घर पे आती है तो शत्रुओं को परास्त करने वाली होती है, और अष्टम दृष्टि जब कर्म भाव पे आती है तो इसको कहते हैं कार्य क्षेत्र में अचानक से लाभ मिलने का एक योग बन जाता है। आइए देखते हैं तुला राशि के लिए कॉम्बिनेशन कैसा है। देखिए, आपकी राशि से चार ग्रह बैठे हुए हैं वाणी स्थान पे। ये धन स्थान बाद में है, ये वाणी स्थान पहले है। मंगल, केतु, सूर्य, बुध। तो क्या करना है, सबसे पहले आपको वे ऑफ टॉकिंग पे ध्यान देना है। खराब और गलत वाणी का प्रयोग नहीं करना है। ऐसी भाषा नहीं बोलनी है जिससे दूसरों को नुकसान हो, दूसरों के मन में आपके द्वारा बातें चुभ जाएं। इसका आपको विशेष तौर पे ध्यान देना होगा। अब द्वितीयेश मंगल दूसरे ही घर में केतु के साथ है तो धनदायक तो है ही। ये कॉम्बिनेशन पैसे के लिए तो अच्छा है ही, कार्य क्षेत्र के लिए तो अच्छा है ही है। साथ ही साथ उसके सूर्य भी हैं जो एकादशेश होकर मंगल सूर्य का धन योग बना रहे हैं। मंगल की चौथी दृष्टि आ रही है पंचम भाव पे जो कि लक्ष्मी त्रिकोण है, तो मंगल की अष्टम भाव पे दृष्टि, अष्टम दृष्टि नवम भाव पे आ रही है, जो वो भी मंगल यहाँ से लक्ष्मी त्रिकोण भाव है। तो अकेले मंगल का जो संबंध है वह दूसरे घर, ग्यारहवें घर, पंचम भाव और नौवें भाव से बनता है, क्योंकि सूर्य तो मंगल के साथ है। ग्रह धन भाव में बैठ के अकेले दो, पाँच, नौ, ग्यारह से संबंध बनाते हैं। इससे अच्छा धनयोग शास्त्र में कोई नहीं हो सकता। तो आपकी राशि से धन भाव में जब इतना अच्छा धन योग बन रहा हो तो इसका मतलब है कि यह कॉम्बिनेशन आपको धनदायक साबित होगा। इसमें बस आपको अपनी वे ऑफ टॉकिंग पर ध्यान देना है, अपनी भाषा शैली को जितना अच्छा बेहतर बनाएंगे उतना ही सामने वाले को आप प्रभावित कर पाएंगे और अपने कार्यक्षेत्र में तरक्की हासिल कर पाएंगे। तो मंगल आपको पूर्ण रूप से सपोर्टिव यहाँ दिख रहे हैं। वृश्चिक राशि आपकी तो राशि में ही आपके राशि के मालिक हैं, जो आपको बढ़ावा देने आए हैं, जो आपकी हिम्मत बढ़ाने आए हैं, जो आपकी एनर्जी बढ़ाने आए हैं। ये ग्रह आपको पूरे जोर शोर से फिर से काम में लगाने के लिए तैयार है, नई एनर्जी देने के लिए तैयार है, मान सम्मान बढ़ाने के लिए तैयार है। राशि का मालिक राशि में हो तो बहुत अच्छा होता है, केतु के साथ हो तो कहते हैं स्वराशि ग्रह के साथ केतु का होना उसके योग में और चार चांद लगाता है। तो मंगल क्या है, एनर्जी साहस के कारक हैं। आपकी राशि से मान सम्मान देने वाले ग्रह हैं तो उसमें ये वृद्धि ही करता है। इस दौरान कभी-कभी व्यक्ति अपने कार्य क्षेत्र में काम करते हुए किसी प्रकार की कोई बड़ी और अच्छी उपलब्धि भी प्राप्त कर लेता है। अब सूर्य उसके साथ है। सूर्य कौन है? राशि से दशम के मालिक हैं, जो मंगल के साथ संयोग बना रहे हैं, यानी कार्य क्षेत्र के हिसाब से अच्छा है। बुध एकादशेश होके भी चलेंगे तो लाभ के क्षेत्र में भी अच्छे रहेंगे, यानी मंगल को जो सहयोग करने वाले ग्रह हैं सूर्य और बुध, वो और ज़्यादा बेहतर हैं। यानी प्लेनेट की पोजीशन भी अच्छी है, राशि में भी चलते दिखाई दे रहे हैं, चतुर्ग्रही योग भी बना रहे हैं और लाभ भी ले रहे हैं। धनु राशि, थोड़ा चिंता का विषय धनु राशि के लिए, राशि से द्वादश में चतुर्ग्रही योग बनता है। पहला, आपकी राशि से भाग्य के मालिक भी द्वादश में, यानी भाग्य बनाने के लिए एफर्ट चल रहे हैं। दूसरा, उसके साथ मंगल केतु हैं, तो आंखों से संबंधित तकलीफ दे सकता है ये प्लेनेट, चिंता दे सकता है। ये सोने का भाव है, यहाँ पे आके हम रेस्ट करते हैं, तो अनिद्रा से संबंधित प्रॉब्लम भी ये मंगल यहाँ दे सकता है, क्योंकि मंगल केतु के साथ है, इसलिए इस दौरान थोड़ा खर्च बढ़ सकता है, क्योंकि द्वादशेश बली है। इन्वेस्टमेंट होगा, खर्च बढ़ेगा, यात्राओं में पैसा लगेगा, किसी ना किसी कार्य में आपका पैसा लगेगा, क्योंकि ट्वेल्थ हाउस में एक्टिवेट है, उसमें सूर्य भी है, उसमें बुध भी है। बुध कौन है? दशमेश है, तो कार्य क्षेत्र के लिए भी टेंशन बढ़ेगी कि अब यात्रा करें, खर्च करें या काम पे ध्यान दें, इस तरफ थोड़ा सा आप पजल हो जाएंगे। और ट्वेल्थ हाउस में इतने सारे प्लेनेट हो तो, तो अपनी सेहत का तो विशेष ध्यान रखना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो आप किसी डॉक्टर की देखरेख में आके लगातार कोई दवाई गोली का सेवन करना शुरू कर दें, तो उसके लिए भी आपको थोड़ा सा यहाँ ध्यान रखना होगा। द्वादशेश का द्वादश में जाना अच्छा होता है, लेकिन प्लेनेट जब राशि से द्वादश में हो तो ट्वेल्थ हाउस में जो कॉम्बिनेशंस हैं वो यात्राएं हैं, इन्वेस्टमेंट है, खर्च है, जेल है, आश्रम है, अस्पताल है, ये सब ट्वेल्थ हाउस से ही देखे जाते हैं। तो थोड़ा सा सावधान रह के चलना होगा। बाकी मंगल ऐसा नहीं है कि जो लोग एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड कार्य करते हैं, दूर स्थान से जुड़ के कार्य करते हैं, जिनकी यूरोप की यात्राएं होती हैं, हवाई यात्रा करते हैं, बाहर आना जाना होता है, उनके लिहाज से तो ये कॉम्बिनेशन अच्छा है। मकर राशि वालों के लिए कॉम्बिनेशन कैसा है? देखिए, आपकी राशि से इलेवेंथ हाउस एक्टिवेट हो गया। एक्टिवेट का मतलब है राशि का मालिक शनि मजबूत है। आपकी राशि से एकादश का मालिक एकादश भाव में मंगल है, केतु उसके साथ है, लाभ को बढ़ावा देता है, सोर्स ऑफ इनकम को बढ़ावा देता है, क्योंकि मंगल यहाँ एकादश से बैठ के दो लक्ष्मी स्थान से संपर्क बनाते हैं। चौथी दृष्टि से दूसरे घर पे, पंचम और पंचम भाव पे सप्तम दृष्टि, यानी मंगल का जो संबंध है वो दूसरे और पांचवें घर दोनों से बनता है। इसका मतलब सीधा सीधा यह है कि अकेला मंगल धनयोग बनाने में सक्षम है। ऐसे में अगर मंगल से संबंधित दशांतर प्रत्यंतर भी आपको मिले तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है। यह ट्रांजिट आपको 40-50 दिन के अंदर बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी दे सकता है। सूर्य उसके साथ होंगे। अष्टमेश का एकादश में जाना अचानक से किसी बड़े लाभ के इंडिकेशन देता है, क्योंकि अष्टम भाव अचानक से धन देने के लिए भी जाना जाता है। बुध भी उसके साथ हैं जो कि भाग्येश है। इसका मतलब है कि भाग्य भी आपका साथ देगा। राशि से एकादश में चार चतुर्ग्रही योग बनेगा, ये धन योग है और इस धन योग का आपको अवश्य लाभ मिलेगा, क्योंकि मंगल बहुत मजबूत स्थिति में होंगे। अब आप देखिएगा, धन के कारक बृहस्पति दूसरे घर में है आपकी राशि से, और उस दौरान एक विशेष योग बनेगा जिसको हम कहते हैं मंगल और बृहस्पति का नक्षत्र परिवर्तन योग। बृहस्पति मंगल के धनिष्ठा नक्षत्र में होंगे तो मंगल बृहस्पति के विशाखा नक्षत्र में होंगे, और मंगल तो बृहस्पति को दृष्टि भी दे रहे हैं, इसलिए ये कॉम्बिनेशन धन उपार्जन के हिसाब से और बेहतर हो गया।
कुंभ राशि आपकी राशि से तो दशम भाव में धन योग बन रहा है, क्योंकि मंगल भी वही है, स्वराशि के केतु भी वही हैं, सूर्य सप्तमेश होके हैं, बुध पंचमेश होके हैं, यानी चार चार ग्रह राशि से दशम का मालिक दशम में केतु के साथ कार्य क्षेत्र में वृद्धि, यश, मान, सम्मान, प्रसिद्धि, कार्य को आगे बढ़ाना, नौकरी दिलाना, तरक्की करना, इन सब के लिए जाना जाता है। तो वहीं सूर्य भी हैं, सूर्य सप्तमेश हैं राशि से, लेकिन दशम से दशम है, इसलिए कार्य क्षेत्र को संभालते हैं सूर्यदेव। आपकी पद प्राप्ति को, पब्लिक इमेज को संभालते हैं सूर्यदेव। सूर्य मंगल राशि से दशम में दिग्बली हैं तो किसी प्रकार के अच्छे लोगों के संपर्क में आकर आप जीवन यापन करेंगे। कोई अधिकारी, कोई बड़े उच्च वर्ग के लोग भी आपसे इस दौरान टकरा सकते हैं, जिनसे मिलकर आप अपना काम कर सकते हैं। तो ये मंगल केतु सूर्य बुध के साथ जो युति है, बुध पंचमेश है, शिक्षा के बल पर आगे बढ़ना, बुद्धि के बल पर आगे बढ़ना, योजनाएँ लगाकर कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ना भी इसी संयोग से देखा जा रहा है। तो यह आपके लिए बहुत शुभ है। बृहस्पति आपकी राशि के अंदर धन योग बनाने वाले ग्रह होकर चल रहे हैं। बृहस्पति होंगे मंगल के नक्षत्र में और मंगल होंगे बृहस्पति के विशाखा नक्षत्र में, और मंगल की दृष्टि बृहस्पति के ऊपर होगी। इसका मतलब संयोग और बेहतर हुआ कि कुछ ना कुछ बहुत अच्छा धनयोग आपके लिए इस दौरान बनेगा। इसको कहते हैं अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलना। अंतिम राशि मीन राशि आपकी राशि से भाग्येश भाग्य स्थान में। जब ये जल तत्व राशि में होता है, वृश्चिक राशि जो कि गहराई की राशि है, जल तत्व राशि है, तो ये ध्यान साधना के लिए अच्छी है, धार्मिक कार्यों के लिए अच्छी है। उस दौरान कोई धार्मिक कार्य करा सकते हैं या कोई धार्मिक यात्रा कर सकते हैं, क्योंकि मंगल तो स्वराशि के होकर केतु के साथ है और केतु मोक्षकारी ग्रह है, यानी ऐसे में व्यक्ति भक्ति भाव में जा सकता है। ये समय किसी प्रकार की भक्ति आराधना को स्टार्ट करने के लिए अच्छा समय है, किसी प्रकार के मंत्र को जपने के लिए अच्छा समय है, किसी प्रकार की पूजा पाठ को स्टार्टिंग के लिए अच्छा समय है, या किसी देवी देवता के स्थान पे जाके दर्शन करने के लिए अच्छा है, क्योंकि मंगल का संबंध नाइन्थ हाउस में बैठ के चौथी दृष्टि से द्वादश भाव से है और सप्तम दृष्टि से तीसरे भाव से, दोनों ही भाव यात्राओं के भाव हैं। तो दोनों तरीके से ये कॉम्बिनेशन अच्छा हो ही गया है आपके लिए। और आपकी तो राशि के मालिक बृहस्पति राशि से द्वादश में चल रहे हैं, वो मंगल के नक्षत्र में चल रहे हैं और मंगल बृहस्पति के विशाखा नक्षत्र में चलेंगे। मंगल दृष्टि भी दे रहे हैं बृहस्पति को। इसका मतलब है इस दौरान अवश्य ही कोई ना कोई यात्रा आपके जीवन में होने वाली है, आप कहीं घूम के आ सकते हैं। तो ये क्योंकि भाग्येश प्रबल है, उसमें सूर्य भी बैठा है, उसमें बुध भी बैठा है, केतु भी है, मंगल भी है, राशि से फोर्थ यानी चार ग्रह नवम भाव में ट्रांजिट कर रहे हैं, तो कुछ ना कुछ भाग्य है तो जागृत होगा। और नवम भाव यदि भाग्य है तो धर्म त्रिकोण भी है, यहाँ से धार्मिक क्रियाकलाप भी देखे जाते हैं। तो ये कॉम्बिनेशन आपके लिए बढ़िया है। मंगल एनर्जी दे रहे हैं भाग्य को बनाने के लिए। आप यात्रा करके भी अपने कार्य क्षेत्र में आगे तरक्की ही करेंगे। तो मंगल केतु का संयोग आपके लिए बढ़िया है, क्योंकि राशि से नवम का मालिक राशि में ही है, नाइन्थ हाउस को एक्टिवेट करता है। ये बहुत सुंदर योग है, कभी-कभी ऐसे योग बनते हैं।
तो ये था मेरा आज का विषय, सभी बारह राशियों के लिए मंगल का ट्रांजिट कैसा, केतु के साथ रहने पर कैसा और बाकी सूर्य बुध की स्थिति भी उसके साथ रहेगी तो आपके लिए किस प्रकार की स्थिति को लेकर आया है, उसके लिए मैंने सभी बारह राशियों के बारे में आपको जानकारी देने का एक प्रयास किया है। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।